हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे प्रखर इंग्लिश क्लास 8 कक्षा 8 की जो हमारी वर्कबुक है, उस वर्कबुक में हम आज करेंगे एक्टिविटी जो वर्कशीट है हमारी नंबर 10, जो कि हमारे पेज नंबर 12 पर है। तो सबसे पहले आप पेज नंबर 12 निकाल लें और पेन पेंसिल साथ में ले लें। तो हम शुरू करते हैं वर्कशीट नंबर 10 को। पेन पेंसिल ले लिए हैं आपने हाथ में, तो चलिए शुरू करते हैं। आपको साथ के साथ पढ़ना भी है और समझ करके वर्कशीट को भी भर लेना है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। See the picture, see the picture. Picture को देखिए, जो आपको पिक्चर्स दी हुई हैं इन पिक्चर्स को देखना है। एंड फिल प्रीपोजिशन, प्रीपोजिशन क्या करना है आपको, फिल करना है। अब यहाँ क्या फिल करना है, देखो ब्रैकेट में हमें 3 वर्ड्स दिए हैं, आफ्टर, बिफोर और बिटवीन। आफ्टर का मतलब होता है बाद में, क्या होता है, बाद में, ठीक है। बिफोर का मतलब होता है पहले और बिटवीन का मतलब होता है बीच में। तो हमें यहाँ पर 3 शब्द काम में लेने हैं, बाद में, पहले और बीच में, आफ्टर, बिफोर एंड बिटवीन। तो चलो शुरू करते हैं। हमारा नंबर 1 पिक्चर जो है, जहां हमें A B C D E F दिया है। अब यहाँ का है सी गोज, सी जाता है, डैश डी इन अल्फाबेट। तो जो सी है वो कहाँ आता है, डी से। सी और डी में पूछा तो सी कहाँ आ रहा है, डी से पहले आ रहा है, तो सी गोज बिफोर आ जाएगा। यहाँ क्या हो जाएगा हमारा, बिफोर। क्या भर देंगे हम यहाँ पर, बिफोर। तो ये हो गया हमारा पूरा sentence, C goes before D in alphabet. Same इसी तरह से हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जहां पिक्चर में हमें 5 6 7 8 9 और 10 दिए हैं। अब कहा है 9 कम्स, 9 कम्स यानी कि 9 आता है, 8, 8 से बाद में या पहले, पहले नहीं आता है, बाद में आता है, 8 के बाद। तो बाद में के लिए हमने क्या कहा था, आफ्टर। तो यहाँ हो जाएगा A F T E R, after. 9 comes after 8, 8 के बाद। नेक्स्ट पिक्चर में देखो कि एक थीफ है और एक पुलिस है। तो आगे थीफ भग रहा है चोर, और पीछे उसके पुलिस दौड़ रही है। तो यहाँ लिखा है द पुलिसमैन वॉज रनिंग, पुलिस दौड़ रही थी कहाँ पर? थीफ थीफ के पीछे दौड़ रही थी। तो क्या हुआ कि पहले चोर दौड़ा, उसके बाद पुलिस ने दौड़ना शुरू किया। तो हम क्या कहेंगे? The police man was running after the thief, after the thief, चोर के बाद। यहां देखिए ये राजू है, स्टैंडिंग खड़ा है, Raju standing, Raju is standing, ये राजू खड़ा है। हिज मदर एंड फादर, ये उसकी मदर और ये उसके फादर। अब देखो वो कहाँ खड़ा है, दोनों के बीच में। तो बीच के लिए हमारे पास क्या शब्द था? बिटवीन। तो हम यहाँ लिखेंगे B E T W double E N, between. तो Raju is standing between his mother and father. देखिए नेक्स्ट पिक्चर में क्या हो रहा है, हैंड वॉश हो रहा है और हमें फिलअप में क्या दिया है, वॉश योर हैंड्स, अपने हाथों को धोते हैं। वॉश योर हैंड्स, तुम अपने हाथ धो। यूजिंग द टॉयलेट, अब टॉयलेट करने से पहले हाथ धोते हैं या बाद में? बाद में धोएंगे तो अब बाद में के लिए क्या आएगा, आफ्टर। तो हम यहाँ लिख देंगे A F T E R, after using the toilet. Wash your hands after using the toilet, अपने हाथों को धोएं टॉयलेट यूज करने के बाद। फिर हमारा लास्ट क्वेश्चन जिसमें हमें वन टू नाइन काउंटिंग दी है। अब यहाँ का फाइव, फाइव के बारे में देखना है, डैश फोर एंड सिक्स, ये हमारा फोर और ये सिक्स। अब देखो फाइव क्या है, सिक्स और फोर दोनों के बीच में है, तो फिर अगेन यहाँ पर क्या लिख देंगे, between, B E T W double E N, between. तो ये हो गया हमारा five is between four and six. तो इस तरह से जो हमारी वर्कशीट है नंबर टेन वो कंप्लीट हो गई और हमने आफ्टर, बिफोर और बिटवीन का मतलब समझ लिया। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा और नेक्स्ट वर्कशीट की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना मत भूलिएगा। Thanks for watching.